रांची मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार दक्षिणी उत्तर प्रदेश में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन वहां से होता हुआ झारखंड से क्रॉस करते हुए दक्षिणी बंगाल की खाड़ी में स्टैंड कर रहा है, जिसके प्रभाव का असर झारखंड के मानसून गतिविधियों पर आने वाले 3 दिन 14 सितंबर से लेकर 16 सितंबर तक तेजी से पड़ने की संभावना है। 14 सितंबर यानी कि आज से 16 सितंबर तक झारखंड राज्य के सभी स्थानों पर हल्के और मध्यम दर्ज की बारिश देखने को मिलेगी। वहीं चेतावनी की बात की जाए तो आने वाले 3 दिनों में गर्जन के साथ और वज्रपात के साथ साथ भारी बारिश की संभावना है। संभावना ये भी व्यक्त किया जा रहा है कि 14 सितंबर यानी कि आज झारखंड प्रदेश के दक्षिणी और मध्य भाग के कुछ कुछ स्थानों पर भारी बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं झारखंड के पश्चिमी और उनके मध्य के कुछ कुछ जगहों पर भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। इन आने वाले दिनों में निम्न दबाव के क्षेत्र के असर में झारखंड में मानसून गतिविधियां बढ़ेगी। आइए जानते हैं इस पर मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने क्या कुछ कहा।
मिलेगी। 14, 15, 16 ये 3 दिन राज्य में लगभग सभी स्थानों पर आपको हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश देखने को मिलेगी। चेतावनी की बात करें, दक्षिणी उत्तर प्रदेश में साइक्लोनिक सर्कुलेशन है, वहां से होता हुआ जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन उत्तरी बंगाल की खाड़ी में है वहां पर एक्सटेंड कर रहा है और ये झारखंड से भी क्रॉस कर रहा है। तो इनके असर में आने वाले दिनों में झारखंड में क्या असर होगा, संभावना 14 तारीख में भी जताई जा रही है कि दक्षिणी और जो मध्य भाग है वहाँ पे आपको कुछ कुछ जगह पे भारी बारिश देखने को मिल सकती है, खासकर जो दक्षिण पश्चिमी इलाके हैं 14 तारीख में। 15 तारीख में पश्चिमी जो इलाके हैं झारखंड के और उसके साथ में जो मध्य के इलाके हैं वहाँ पर कुछ जगहों पे आपको भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। तो अभी आने वाले दिनों में क्यों जो निम्न दबाव का क्षेत्र है उसके असर में झारखंड में मानसूनी गतिविधि थोड़ा सा बढ़ेगा, क्योंकि ये सिस्टम थोड़ा सा नीचे में है, जो कि आपका दक्षिणी उड़ीसा और उत्तरी आंध्रा के पास में है, तो ज़्यादा असर उन क्षेत्रों में देखने को मिलेगा। बट क्योंकि लो प्रेशर बनेगा तो झारखंड में भी मानसूनी गतिविधि में तेजी आएगी। और अभी तक मानसून के बारे में बात करें तो अभी तक जो वास्तविक वर्षापात है वो 593.3 मिलीमीटर हुआ, जबकि इस अवधि का जो सामान्य वर्षापात है वो 899.6 मिलीमीटर है और जो विचलन है, डिपार्चर है, -34% है। 3 जिले अभी सामान्य की कैटेगरी में चल रहे हैं, जो हैं गोड्डा, साहिबगंज, सिमडेगा। और 3 जिले हैं जो सामान्य के एकदम आसपास में हैं, जो कि है पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां। और 17 डिस्ट्रिक्ट हैं जहां सामान्य से कम बारिश देखने को मिली है, मानसूनी बारिश। और एक जिला है चतरा जहां सामान्य से काफ़ी कम मानसूनी बारिश देखने को मिला है। तो कुल मिला के ये है कि अभी जो सिस्टम के प्रभाव में आपको जो मानसूनी गतिविधि है वो थोड़ी सी बढ़ती हुई हाल के दिनों में देखने को मिलेगी और गर्जन वज्रपात के साथ में कुछ जगहों पे भारी बारिश की संभावना जताई गई है। धन्यवाद।
वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।